Bigg Boss के घर के अंदर MC स्टेन और Archana की लड़ाई के बाद Bigg Boss ने सुना दिया अपना बड़ा फैसला। Bigg Boss ने साफ कहा है कि वो घर के अंदर किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। जी हाँ, MC स्टेन और Archana की जो लड़ाई हुई है यहाँ पे, जो तू तू मैं में हुई है, जिसका कोई रीज़न नहीं था, जिसमें कि वो अपनी नेगेटिव एनर्जी को पूरी तरह शो करते नजर आए। इस पर Bigg Boss ने MC स्टेन से साफ कहा है कि अब मैं आप लोगों को बख्शूंगा नहीं, अब लोगों की नेगेटिविटी इस घर के अंदर नहीं चलेगी। Archana भी कम नहीं है, कितना भी मना करने के बावजूद सलमान के, लेकिन Archana ने अपनी हरकतों से बाज नहीं आई है। वो उकसाती है लोगों को और वहां पर MC स्टेन घर में तोड़फोड़ करते नजर आए हैं। यहाँ पर शिव जो है वो भी नजर आए हैं अब्दू की कैप्टनसी के बीच में बोलते हुए। जब Archana ने अगर मुद्दा उठाया था कि किचन या वॉशरूम साफ नहीं है, तो फिर यहाँ पर शिव को नहीं बोलना चाहिए था, अब्दू को यहाँ पर अपनी बात बोलनी चाहिए थी, क्योंकि घर के नए कैप्टन अब्दू बन गए हैं। लेकिन क्योंकि नेगेटिविटी फैलानी है, अब चाहे वो Archana हो, MC स्टेन हो या फिर साजिद हो, क्योंकि साजिद ने भी यहाँ पर MC स्टेन को चाबी भर दी कि तू घर छोड़ के चला जा, और इसी चक्कर में वो घर के अंदर तोड़फोड़ करता हुआ नजर आया है। अब Bigg Boss इस बात को तो बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो इस पर आपकी अपनी क्या राय है कि Bigg Boss के घर के अंदर बैठकर उन्हीं को बकवास करना, उनके लिए गलत बातें बोलना, जैसे कि MC स्टेन ने बोला है कि वो तेरा बाप है क्या, तू ये सब तेरी माँ के साथ कुछ चल रहा था क्या, मतलब अपनी जबान पर, माइंड पर कोई कंट्रोल ही नहीं है। नेशनल टीवी पर ये जो शो चल रहा है उसको देखते हुए लोग ऐसी सी बातें सुनने की उम्मीद तो नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर नेगेटिविटी फैलाए जा रहे हैं। वहाँ चाहे अब Archana हो, MC स्टेन हो या फिर साजिद हो या फिर घर का कोई और सदस्य ही क्यों ना हो, बस ये सोचते हैं कि लड़ाई करेंगे तो लाइमलाइट में रहेंगे, झगड़ा करके दिखाएंगे तो फोकस रहेंगे कैमरे पर, लोग उन्हें देखेंगे, पसंद करेंगे, पर ऐसा नहीं होता है। इस तरह से Bigg Boss ने उन्हें समझा दिया है और दे दी है बड़ी punishment.